हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल equity2commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं एनएसई के ऑप्शन चेन और सेंसिबल के ऑप्शन चेन। दोनों के ऑप्शन चेन में हमें डेटा का कुछ डिफरेंसेस देखने को मिल रहा था और बहुत सारे लोगों की क्वेरीज भी आए थे। तो चलिए सबसे पहले हम दोनों के ऑप्शन चेन को देखते हैं, क्या वाकई डेटा में डिफरेंस है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले एनएसई के ऑप्शन चेन पे आते हैं और सबसे पहले हम 16,000 के स्ट्राइक प्राइस पे कितना ओआई है और चेंज इन ओआई है उसके ऊपर बात करते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं लगभग आपको 92,000 के करीब ही यहाँ पे आपको ओआई देखने को मिल रहा है, जबकि चेंज इन ओआई की बात करें तो ये भी लगभग आपको 25,000 करीब देखने को मिल रहा है। वहीं अगर हम एनएसई के वेबसाइट से हट के सेंसिबल के वेबसाइट पे आते हैं और देखते हैं कि सेम डेटा वहाँ पे हमें क्या दिखा रहा है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले सेंसिबल के वेबसाइट पे आते हैं। यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि 16,000 के स्ट्राइक प्राइस पे कॉल साइड की तरफ जो ओआई है वो है आपका 48 लाख के करीब, यानी अप्रॉक्सीमेटली 48 लाख करीब है। अब यहाँ पे हम एनएसई की वेबसाइट पे चलते हैं और देखते हैं ये डिफरेंस क्यों है, ये जो डिफरेंस है उसको समझने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे हम एनएसई की वेबसाइट पे आते हैं और यहाँ पे हम 16,000 के स्ट्राइक प्राइस पे कॉल साइड की तरफ आते हैं। यहाँ पे अगर आप इधर देखें तो लगभग आपको 95,600 के करीब क्या देखने को मिलेगा, ओआई देखने को मिलेगा। अब दोनों के बीच में डिफरेंस क्या है वो यहाँ पे आप समझने की कोशिश कीजिए। ये आपका नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दिखाता है, यानी नंबर ऑफ लॉट साइज दिखाता है। निफ्टी का लॉट साइज कितना है? निफ्टी का लॉट साइज आपका 50 का, यानी अगर आपने निफ्टी के एक लॉट को बाई किया है तो एनएसई यहाँ पे ओआई दिखाएगा 1, जबकि सेंसिबल ओआई में क्या दिखाएगा, वो ओआई में आपको 50 दिखाएगा। मतलब वो नंबर ऑफ क्वांटिटी दिखाता है, जबकि NSE number of lot size यानी नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दिखाता है। अगर आप इसको सेंसिबल से मैच करना है तो आप इतना इंटू फिफ्टी कर दीजिए। यहाँ पे अगर आप 95,600 को 50 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो लगभग ये आपका 48 लाख के करीब हो जाएगा, जो रियल टर्म्स में आपको ओआई हर एक जगह देखने को मिलता है। तो एनएसई के वेबसाइट पे गलत इन्फॉर्मेशन नहीं दे रहा, बल्कि ये अलग इन्फॉर्मेशन दे रहा है, डिफरेंट टाइप ऑफ इन्फॉर्मेशन ये आपको प्रोवाइड कर रहा है। ये आपको number of contract, number of lot size provide कर रहा है। अगर आप इसको 50 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये आपको सेंसिबल के बराबर देखने को मिल जाएगा। फिर आपको ओआई जो है वो सेंसिबल और एनएसई की वेबसाइट पे दोनों में सेम देखने को मिल जाएगा, कोई डिफरेंस नहीं है। सिमिलरली अगर हम ओआई की बात करें तो ओआई में भी यही चीज़ है। ओआई यहाँ पे आपको नंबर ऑफ कॉन्ट्रैक्ट दिखाता है, यानी कितना नंबर ऑफ क्वांटिटी ट्रेड हुआ वो नहीं दिखाता है, कितना number of lot size trade हुआ वो दिखाता है। तो अगर आप चेंज इन ओआई भी देखना है तो इसको भी आप यहाँ पे 50 से मल्टीप्लाई कर दीजिए और जो डेटा आएगा वही आपका रियल टर्म्स में चेंज इन ओआई होगा। तो एनएसई ने यहाँ पे डिफरेंट डेटा रिप्रेजेंट करना शुरू कर दिया, लेकिन रियल टर्म्स में जो ओआई होता है वो नंबर ऑफ क्वांटिटी काउंट किया जाता है। इसलिए अगर आपको रियल टर्म्स में नंबर ऑफ ओआई देखना है एनएसई के ऑप्शन चेन से, तो आप यहाँ पे ओआई और चेंज इन ओआई दोनों को यहाँ पे आप 50 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तब जाके आपके सामने रियल टर्म्स में ओआई और चेंज इन ओआई यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। सिमिलरली यहाँ पे आप पुट साइड की तरफ भी देख सकते हैं, यहाँ पे भी किसी भी लेवल पे ले ले आप, 16,100 के लेवल पे ले ले, हम पुट साइड की तरफ भी बात कर लेते हैं। यहाँ पे आपको OI लगभग 78,586 के करीब देखने को मिल रहा है। और यहाँ पे अगर हम इसको 50 से मल्टीप्लाई कर दें, ये जो डेटा आ रहा लगभग आपका 39 लाख टू 40 लाख के करीब डेटा आएगा अगर आप इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं। तो चलिए अब हम सेंसिबल के वेबसाइट पे चलते हैं और 16,100 के स्ट्राइक प्राइस पे पुट साइड की तरफ कितना OI है वो फाइंड करने की कोशिश करते हैं। तो यहाँ पे अब हम सेंसिबल के वेबसाइट पे आ गए और देख सकते हैं 16,100 के स्ट्राइक प्राइस पे यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे लगभग आपको जितना मैंने बताया था 39 लाख के करीब ही OI देखने को मिल रहा था। और हमने NSE के वेबसाइट पे भी इतना कैलकुलेट किया था, जो भी डेटा वहाँ पे दिख रहा था उसको 50 से मल्टीप्लाई कर दिया था। तो यहाँ पे आपका नंबर ऑफ क्वांटिटी दिखाई देता है, यानी अगर आप 5 क्वांटिटी बाई करते हो निफ्टी का लॉट साइज कितना 50, तो NSE दिखाएगा OI यहाँ पे सिर्फ आपका 5 दिखाएगा, जबकि सेंसिबल क्या दिखाएगा, सेंसिबल जो OI दिखाएगा वो दिखाएगा आपका 5 इंटू फिफ्टी, that means to यहाँ पे आपका 250 OI देखने को मिलेगा, जबकि NSE के वेबसाइट पे हमें सिर्फ 5 OI देखने को मिलेगा। तो यही डिफरेंस है, ये आपका नंबर ऑफ लॉट साइज और ये आपका नंबर ऑफ क्वांटिटी दिखाता है। कोई गलत नहीं है, दोनों सही डेटा रिप्रेजेंट कर रहा है, लेकिन दोनों अलग टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पे प्रोवाइड कर रहा है। बस यही इन्फॉर्मेशन आप तक पहुंचाना था। उम्मीद करते हैं ये वीडियो देखने के बाद आपके पास जो भी गलतफहमी होगी कि NSE के वेबसाइट पे डेटा गलत है या फिर सेंसिबल के वेबसाइट पे डेटा गलत है, वो गलतफहमी दूर हो गई होगी। इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए चैनल पे आप बने रहिए और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें, ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप हमारा वीडियो मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।